नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। पीलीभीत की एस ओ जी और सर्विलांस टीम ने खोए हुए छप्पन मोबाइलों को बरामद कर उनके मालिकों को सौंप दिया है। आपको बता दें कि मोबाइल मिलने के बाद सभी के चेहरे खिल उठे हैं। दरअसल पीलीभीत में पिछले एक साल में सैकड़ों की संख्या में मोबाइल गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज हुई थी, जिनके मोबाइल अभी तक नहीं मिल पाए थे। वहीं अब पीलीभीत जनपद की सर्विलांस सेल और एस ओ जी टीम ने विभिन्न कंपनियों के छप्पन मोबाइल फोन बरामद किए हैं, जिनकी कीमत लगभग अठहत्तर हजार रुपए बताई जा रही है। पीलीभीत की पुलिस लाइन में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एस पी अतुल कुमार शर्मा ने लोगों के मोबाइल फोन उनके सुपुर्द किए हैं। इसके बाद लोगों में काफी खुशी नजर आई।
देखिए, आज हम लोगों ने यहाँ पर जो भी हमें प्रार्थना पत्र मिलते हैं या सूचना मिलती है कि किसी का मोबाइल खो गया है या फिर चोरी हो गया है, तो उसको हम लोग सर्विलांस पर लगा कर ट्रैक करते हैं। और इसी क्रम में आज हम लोगों ने छप्पन मोबाइल जो बरामद किए गए थे उनके जो ओनर्स हैं उनको बुलाया और उनको ये मोबाइल वितरित किए गए हैं। और हमें खुशी है इस बात की कि इनको मोबाइल को पाकर ये लोग काफ़ी खुश हैं और हम लोग इस प्रयास को और आगे बढ़ाएंगे और आगे तेज़ी से हम लोग जितने भी मोबाइल जिसके भी खोते हैं उसकी सूचनाओं को संकलन कर जल्दी से ढूंढ कर उनको वापस देने का प्रयास करेंगे।
वहीं बदायूं में क्षय रोग उन्मूलन के लिए बाईस मार्च से पच्चीस मार्च तक जनपद में खोजी अभियान चलाया जा रहा है। पूरे जनपद में डब्ल्यू एच ओ रिपोर्ट के अनुसार सी एम ओ डॉक्टर प्रदीप ने बताया कि यू पी में सबसे ज्यादा टी बी के मरीज हैं और विश्व में टोटल सत्ताईस परसेंट टी बी के मरीज हैं। भारत में उनमें से बीस परसेंट अकेले उत्तर प्रदेश में है, इसलिए सरकार द्वारा खोजी अभियान चलाया जा रहा है। सरकारी और ग्राम समाज की जमीनों को अवैध कब्जे से मुक्त कराने के योगी सरकार के दावे हवा हवाई ही साबित हो रहे हैं। ऐसा ही एक पूरा मामला फतेहपुर जिले के जाफरगंज थाना क्षेत्र के पांडेपुर का उस समय देखने को मिला, जब पीड़ित ग्रामीण उपजिलाधिकारी बिनकी से गांव के ही दबंग व्यक्ति की शिकायत कर न्याय की गुहार लगा रहा था।
चकरोड कुछ अराजक तत्व जानवर बांधे हुए और खाली नहीं कर रहे हैं। अगर उनसे कहा जाता है तो वो मारपीट के लिए तैयार हो जाते हैं। इसलिए हम शिकायत भी किया, शिकायत की कोई सुनवाई नहीं हुई और हमें रास्ता चाहिए। हमारी जगह है वहाँ, वहाँ आने जाने में बहुत मुसीबत होती है।
वहीं बहराइच में वीवीएन एंटरटेनमेंट की ओर से आयोजित फैशन में कई डिजाइनरों ने प्रतिभाग के रूप में अपनी मौजूदगी दर्ज कराई। इस शो में जज के रूप में शाहीन खान, जो कि एक्टर प्रोड्यूसर हैं, Nasreen Hussain, Shrimati India International V V N brand ambassador Prayagraj, Anil Singh, Komal Singh, Lokesh, Akash Messi, Shraddha Kushwaha शामिल रहे। इस शो में कनीज फातिम द्वारा डिजाइन की हुई dress Shrimati India International Nasreen Hussain ने पहनी, जो कि शो ओपनर थी या शो स्टॉपर भी कह सकते हैं। शाहीन खान ने भी पहनकर रैंप वॉक किया और साथ ही अन्य फैशन मॉडल इनकी बनाई हुई ड्रेस पहनकर रैंप पर जलवे बिखेरती हुई नजर आई।
जिस राष्ट्र में कन्याओं के स्वरूप को देवी अवतार माना जाता हो, जहां साल में दो बार नवरात्र का पर्व मनाया जाता रहा हो, योगी सरकार भी इस बार इस पावन पर्व को पूरे प्रदेश के शक्तिपीठ और मंदिरों में मनाने की सोच रही है। ऐसे में एक दबंग ने नवरात्र के व्रत को रखने के लिए नल से पानी लेने गई लड़की को बाल खींचकर बेल्ट से पीट पीट कर अधमरा कर दिया। बचाव करने आई महिलाओं को भी पीटने का दुस्साहस किया हो, उसे पुलिस गिरफ्तार कर सिर्फ एक सौ इक्यावन की धारा में चालान कर दे तो कोई आश्चर्य नहीं होगा। जी हाँ, ये पूरा मामला कासगंज के नगर कोतवाली क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, जहां एक तरफ महिलाओं की सुरक्षा के लिए सरकार बड़े बड़े दावे कर रही है, दूसरी तरफ इन दावों की हकीकत कागजों तक सीमित रह जाती है।
कल दिनांक बाईस तीन तेईस को कोतवाली कासगंज क्षेत्र स्थित ग्राम लालपुर नई बस्ती में पड़ोसियों के बीच में पानी लेने के विवाद को लेकर मारपीट हुई। एक पक्ष के द्वारा महिलाओं के साथ अभद्रता की गई, उसके साथ मारपीट की गई है। इस पर सूचना प्राप्त होने के बाद अपराध पंजीकृत कराया गया, साथ ही पीड़िता का मेडिकल परीक्षण कराया गया एवं नामित अभियुक्त की गिरफ्तारी कर एक सौ इक्यावन सी आर पी सी की कार्रवाई की गई है। पंजीकृत मुकदमे में विधिक साक्ष्यों के आधार पर अन्य विधिक कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। विवेचना जारी।
वहीं सहारनपुर में श्रीकांत त्यागी ने एक बड़ा बयान दिया है। भारत के अंदर अब नहीं होने दिया जाएगा रावण के पुतले को दहन। जी हाँ, रामलीला कमेटियों को एक लेटर लिखने की तैयारी की जा रही है। रावण दहन किया तो मुकदमा दर्ज किया जाएगा। नोएडा प्रकरण के बाद सुर्खियों में आए श्रीकांत त्यागी का बड़ा बयान सामने आया है। रावण ब्राह्मण थे, बुद्धिमान थे और ज्ञानी थे। पुतला दहन करना है तो दुशासन और दुर्योधन का किया जाए। श्रीकांत त्यागी ने कहा कि भारत की प्राचीन संस्कृति से छेड़छाड़ की गई है। भगवान राम के अलावा किसी को नहीं है रावण के पुतले दहन करने का अधिकार, ऐसा वो कहते हुए नजर आए। देश के हर त्यागी ब्राह्मण बाहुल्य गांव में स्थापित होगी भगवान परशुराम की मूर्ति। श्रीकांत त्यागी ने भाजपा पर बड़ा हमला बोला। कहा, आपको बता दें कि देवबंद में कोर कमेटी की बैठक को संबोधित करने पहुंचे थे श्रीकांत त्यागी। इस दौरान उन्होंने ये बयान दिए।
पूरे भारत में त्यागी, भूमियार, ब्राह्मण, मोयाल, चितपावन, गालव, अयंगर, अय्यर, दास, मिश्र, नार्वे, यहाँ तक कि कर्नाटक, केरल और महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, हरियाणा, छत्तीसगढ़, पंजाब, बिहार और उत्तर प्रदेश में हमारे समाज का बहुसंख्यक वोट है। समस्त समाज की तरफ से हम ये आह्वान के माध्यम से अपने लोगों में चर्चा कर चुके हैं, कमेटियों से बैठक कर चुके हैं। अब आगे कोई भी इस तरह की घटना घटित होगी तो रावण के मुद्दे पर हम लोग अपने अपने थानों में एफ I R दर्ज करने के लिए प्रार्थना पत्र देंगे और प्राथमिकी दर्ज कराएंगे।
आगरा के थाना एतमादौला इलाके का ये पूरा मामला है, जहां पुलिस ने तीन शातिर लुटेरों को मुठभेड़ के दौरान पकड़ा। इक्कीस मार्च को शातिर अपराधी महिला को गाड़ी में बिठाकर ले गए थे। महिला के साथ लूटपाट की। पुलिस ने गंभीरता से मामले को संज्ञान में लिया। पीड़ित महिला की बेटी का दोस्त ही मास्टरमाइंड निकला है। उसी ने हायर किए लुटेरों के साथ इस पूरी घटना को अंजाम दिया। पुलिस की मुठभेड़ में एक लुटेरे को गोली लगी है। पुलिस ने तीन शातिर लुटेरों में से एक वैन, एक तमंचा बरामद कर लिया है।
थाना एतमादौला क्षेत्र में इक्कीस तारीख को पुलिस को सूचना प्राप्त हुई, जिसमें एक महिला ने बताया कि उसे कुछ अज्ञात लोगों ने एक गाड़ी में किडनैप करके ले गए थे और उसके कान के कुंडल, पर्स, मोबाइल छीन लिए और किसी तरह वो किसी बहाने से जब जब गाड़ी की जगह रुकी तो उसके चंगुल से फरार होकर पुलिस के पास आई थी। इस पर पुलिस ने तत्काल मुकदमा पंजीकृत कर लिया और मुकदमा पंजीकृत करने के बाद इसकी विवेचना प्रारंभ की। पुलिस ने सर्विलांस और मुखबिरों के माध्यम से इस घटना का सफल अनावरण किया और इस घटना में जो अभियुक्त हैं, तीन अभियुक्तों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें एक अभियुक्त को दौरान मुठभेड़ पुलिस ने गिरफ्तार किया है।
वहीं आगरा से एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां पर रोड पर खड़े दूध के टैंकर में ट्रक जा घुसा। पंचर होने के बाद हाईवे पर दूध के टैंकर को खड़ा किया हुआ था। हादसे के बाद ट्रक चालक के पैर फंस गए। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर ट्रक चालक को बाहर निकाला, अस्पताल भेजा है। हादसे में दो गंभीर रूप से घायल हुए हैं, एक की मौत बताई जा रही है। आगरा थाना ताजगंज क्षेत्र के इनर रिंग रोड का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। वहीं अलीगढ़ में हाजी जहीर की एम के अल्दुआ फैक्ट्री और घर अट्ठावन घंटे से इनकम टैक्स की छापेमारी की कार्रवाई जारी है। तीन मीट फैक्ट्री और मुर्गा दाना के स्टोर भी इनकम टैक्स की रेड पड़ी है। उनकी मीट फैक्ट्री से जुड़े कई लोगों का दुबई कनेक्शन भी सामने आया है। भारत में अवैध रूप से मनी लॉन्ड्रिंग करके दुबई में प्रॉपर्टी खरीदने का आरोप भी उस पर लगा है। वहीं सहारनपुर में हरियाणा रोडवेज और मोटरसाइकिल सवार की टक्कर हो गई। बाइक सवार महिला की मौके पर ही मौत हो गई। हरियाणा रोडवेज का ड्राइवर गाड़ी छोड़कर फरार हो गया। सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने बस को कब्जे में लेकर खड़ा कर दिया है। महिला के शव को जिला अस्पताल पहुंचाया। थाना कुतुबशेर क्षेत्र के अंबाला रोड की पूरी घटना बताई जा रही है।
जी यहाँ से दो, एक बाइक और तीन फैमिली के, उसके बच्ची थी एक छोटी कोई छः सात साल की और एक एक लेडीज थी। लेडीज के ऊपर जो ऊपर जो पहिया जो है वो पिछला पहिया चढ़ा है लेडीज बस का।
किसका? अच्छा, कहाँ से आ रही थी? आमने सामने से या पीछे से?
ये पीछे की साइड से आई है सर।
अच्छा,
बाइक से ये सरसावी की तरफ से आ रहे थे, बस भी इधर से ही आ रही थी।
कहाँ से आ रहे थे? और बस? अच्छा, फिर?
तो जो बाइक जो बाइक बिल्कुल साइड में थी, बाइक वो ने बस वाले ने जो है साइड ले गए, एकदम कट मार के वो निकल पहिया चढ़ गया।
हम्म, अच्छा, कैसी हालत है?
सीरियस है जी, मुश्किल
आप
कितने लोग कितने लोग घायल है इसमें?
है लड़े। इसमें तो बच्ची भी साथ में ही है, एक तीनों घायल है।
तीनों घायल है।
हाँ, हमने सूचना दी, कई मरतबा नंबर मैंने मिला, सौ नंबर मिला, एक सौ बारह मिला, लेकिन वो बिजी आता रहा बार बार।
अच्छा।
लेकिन जब हमें कोई ऐसी सुविधा उपलब्ध नहीं हो पाई, हमने तुरंत ई रिक्शा को रुकवाया। कुछ भाई साथी हमारे साथ थे, इन्होंने हमारे साथ लग के रिक्शा को रुकाया, उसमें थोड़ा सांस था, हमें लगा जान बच सकती है, रुकवा करके तुरंत बिठवा के हमने जिला अस्पताल के लिए रेफर करा।
पूरा खून में लथपथ है।
जी।
लखपत।
झांसी के गुरसराय थाना क्षेत्र अंतर्गत आने वाले ग्राम पंचायत बांका पहाड़ी में कई दिनों पहले हुई बेमौसम तेज बारिश आंधी के चलते किसान की फसल चौपट होने की वजह से किसान सदमे में था और बैंक और साहूकारों का कर्ज किसान के ऊपर था। किसान ने अपने खेत पर लगे पेड़ पर फांसी का फंदा बनाकर अपनी जीवन लीला को समाप्त कर लिया। मृतक के ऊपर किसान क्रेडिट कार्ड का सत्तर हजार रुपए कर्ज बाकी था और तीन बीघा खेती होने पर खेती में फसल की पैदावार कम हुई। फसल की पैदावार में एक क्विंटल प्रति बीघा की दर से पैदावार होने के चलते मृतक परेशान रहता था।
आज आप लोगों ने किस बात को लेकर प्रदर्शन किया है और किसको ज्ञापन दिया है?
यहाँ पर हम क्षेत्र अधिकारी, क्षेत्र उपाध्यक्ष सी ओ साहब को ज्ञापन जो हम लोगों ने दिया है, इसमें ग्रामीण क्षेत्र में, शहरी क्षेत्र में दारू बिक रही है। यहाँ पर लूट जैसी घटनाएं हो रही है, प्रतिदिन किसी की चोरी, कभी किसी की चोरी, स्थितियां बढ़ रही हैं। अपने आप को कोई भी व्यक्ति यहाँ पर सुरक्षित महसूस नहीं कर पा रहा है। ये स्थिति यहाँ की है। यहाँ पुलिस, जो पुलिस प्रशासन है उसका रवैया भी सही नहीं है, क्योंकि जो थाने हैं, थाने को लेकर के दलाल चलाए रहे हैं। यहाँ पर थाने दलाल चला रहे हैं, उनके ठेका के अनुसार कार्य चल रहा है। तो इसलिए हम लोगों को जब ग्रामीण क्षेत्र में और शहरी क्षेत्र में दारू का बार हो गया, मुख्यमंत्री जी का कहना है कि नौ दिन पाठ कराइए और नवरात्रि में दारू बिक रही है, मंदिरों के पास दारू बेची जा रही है, चौराही रोड पर दारू बेच रही है।
फर्रुखाबाद में बिजली विभाग के एस डी ओ का एक नया कारनामा सामने आया था। आपको बता दें कि एस डी ओ बिजली विभाग नवाबगंज ने अपने कार्यालय में आतंकी ओसामा बिन लादेन की फोटो लगाई। ओसामा बिन लादेन की फोटो पर श्रद्धा सुमन अर्पित किए और ओसामा बिन लादेन सर्वश्रेष्ठ अवसर अभियंता लिखा था, जिसका फोटो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हुआ था। काफी लंबे टाइम से फोटो वायरल होने के बाद उच्च अधिकारियों ने जांच के लिए टीम भी गठित की थी। जांच रिपोर्ट आने के बाद एस डी ओ नवाबगंज रविंद्र तापका गौतम को शासन ने सेवा बर्खास्त कर दी थी। एस डी ओ ने अपने सरकारी ऑफिस में आतंकी को सर्वश्रेष्ठ गुरु अवर अभियंता बताते हुए फोटो लगाई थी, जिसकी फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। ये पूरा मामला फर्रुखाबाद के विकासखंड नवाबगंज एस डी ओ कार्यालय का था। अब इस पूरे मामले पर एक्शन हुआ है, उसे बर्खास्त कर दिया गया है। अलीगढ़ में प्रॉपर्टी विवाद में भाई ने भाई के साथ लाठी डंडों से मारपीट की है। दुकान बेचने का दबाव दूसरा भाई बना रहा था। सूचना पर पहुंची इलाका पुलिस ने घायल को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया। पीड़ित ने अपने सगे भाई के खिलाफ थाने में तहरीर दी है। गंगीरी थाना इलाके रामनगर की पूरी घटना बताई जा रही है।
वहीं बदायूं से एक अनोखा मामला सामने आया है। बदायूं में कोर्ट में तारीख पर आए लड़का लड़की पक्ष में मारपीट हो गई। बीच सड़क पर दोनों पक्षों में लात घूंसे चलते रहे। मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी के साथ वायरल हो रहा है। लड़का पक्ष हल्द्वानी और लड़की पक्ष दातागंज के रहने वाले थे। पुलिस ने मामले को शांत कराकर जांच शुरू कर दी है। बदायूं के सिविल लाइन थाना क्षेत्र की पूरी घटना बताई जा रही है। वहीं ललितपुर में चैत्र नवरात्रि के उपलक्ष्य में जनपद के विभिन्न शक्तिपीठों पर अनेकों कार्यक्रम हो रहे हैं। आपको बता दें कि तुवन मंदिर पर चैत्र नवरात्रि के उपलक्ष्य में सांस्कृतिक कार्यक्रम का शुभारंभ हुआ। इस मौके पर भक्ति गीतों से भाव विभोर होकर राज्य मंत्री ने स्वयं मजीरा बजाया। जहां एक और माता रानी के गीतों पर राज्य मंत्री मजीरा बजा रहे थे, तो वहीं सदर विधायक माता रानी के गीतों पर नृत्य कर श्रद्धालुओं को प्रेरित भी कर रहे थे। झांसी में श्री गुरु हरकिशन महाविद्यालय झांसी में राष्ट्रीय सेवा योजना इकाई के सात दिवसीय विशेष शिविर के तृतीय दिवस पर शिविरार्थियों ने कार्यस्थल पॉलिटेक्निक झुग्गी झोपड़ियों में जाकर आजादी के अमृत महोत्सव के तहत सरस्वती संस्कार केंद्र पर शहीदी दिवस मनाया। शहीदी दिवस के अंतर्गत एन एस एस के स्वयंसेवकों ने भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, रानी लक्ष्मीबाई की वेशभूषा में छोटे छोटे बच्चों को देश के प्रति अपना बलिदान देने वालों की याद दिलाई और बच्चों में देशभक्ति की भावना जागृत की। प्राचार्य डॉक्टर जयश्री दसानी ने अपने उद्बोधन में कहा कि आजादी के अमृत महोत्सव में शहीदी दिवस देश के वीर सपूतों का बलिदान दर्शाता है। कार्यक्रम अधिकारी डॉक्टर सुधीर त्रिपाठी ने भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को नमन करते हुए उनके व्यक्तित्व और कृतित्व का प्रकाश डाला। वहीं गोरखपुर के खोराबार थाना क्षेत्र में एक विचित्र मामला सामने आया है, जहां पर यूट्यूब चैनल चलाने वाले कुछ लोगों ने आर एस एस ने यूट्यूब पर अपनी आय कम होने के बाद एक विचित्र रास्ता अपनाया है और आय को बढ़ाने के उद्देश्य से लूटपाट शुरू कर दी। इसके लिए उन्होंने वीडियो बनाने वाले लोगों से संपर्क साधा और उन्हें सुनसान स्थान पर ले जाकर उनसे कैमरे और महंगे लेंस लूट लिए।
देखिए, इक्कीस तारीख को जनपद गोरखपुर के थाना खोराबार क्षेत्र में बनारस से आए हुए दो लड़कों के साथ एक लूट की घटना कारित हुई थी। जो वादी हैं वो कैमरे से वीडियो बनाने का काम करते हैं। उनको फोन करके यहाँ पर बुकिंग के माध्यम से बुलाया गया था। वो अपने साथ काफी महंगे कीमती कैमरे साढ़े छह से सात लाख की कीमत के और लेंस वगैरह यहाँ पर लेकर आए थे। जिनके द्वारा बुलाया गया था उनके उनको स्टेशन से लेकर के खोराबार क्षेत्र में ले जाकर असले के बल पर उनसे लूट की गई। इस घटना की सूचना मिलते ही तत्काल पुलिस की टीमें हरकत में आई। तहरीर के आधार पर मुकदमा पंजीकृत किया गया। एस पी सिटी साहब और सी ओ कैंट के निर्देशन में हमारी थाना खोराबार की टीम, सर्विलांस और एस ओ जी की संयुक्त टीम द्वारा इस घटना का सफल अनावरण किया गया है। इस घटना में पांच लोगों को अरेस्ट किया गया है।
वहीं लखनऊ में विश्व जल दिवस मनाया गया। इसी उपलक्ष्य में लखनऊ में गोमती नदी तट, छठ घाट, लक्ष्मण झूला पार्क पर गोमती नदी सफाई अभियान वृक्षारोपण का कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि नगर विकास मंत्री राकेश राठौर पहुंचे। मुख्य आयोजक और संरक्षक डॉक्टर संदीप चौधरी, सेवार्थ मिशन अध्यक्ष अमित तिवारी के द्वारा परिवर्तन संस्था के तत्वाधान में किया गया। इस कार्यक्रम में संजीव कुमार, स्वच्छता खाद्य निरीक्षक कुलदीप सिंह, स्वच्छता अधिकारी भी सम्मिलित हुए।
विश्व में एक अभियान में है कि अपनी प्रकृति को बचाने की हर वो मुहिम और हर वो प्रयास पे उतरी हुई है, चाहे वो स्वच्छता पे हो, प्लांटेशन हो, अवेयरनेस हो, वेस्ट ट्रीटमेंट हो, जो भी हो, हमसे जो बन पड़ेगा हम करेंगे। उसकी प्रयास आज हमने यहाँ पे सफाई अभियान, प्लांटेशन और एक हमारी जल दिवस पे हमने माँ गंगा को अपना, हमारी माँ गंगा जो कि पवित्र नदियों में सबसे ऊपर में है और हमारी माँ गंगा से ही हमारी जल की एक पहचान है।
आप सब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से के माध्यम से पूरे प्रदेश से प्रदेश में एक संदेश देना चाहता हूं कि पहले नंबर सबको बधाई देना चाहता हूं। आज साल का पहला दिन है, अपना साल का नया साल शुरुआत हुआ है और माँ दुर्गा जी की जो है आज पहली अष्टमी है, तो सब उत्तर प्रदेश की जनता को धन्यवाद और सबको बधाई देना चाहता हूँ। और मिशन तो हमारा दो हज़ार चौदह से चल रहा है, माननीय मोदी जी के मिशन पे चल रहा है। माननीय गंगा माता जी शुद्धिकरण का है, माँ गोमती माता शुद्धिकरण का है। इस संस्थाएं के जो हमारी संस्थाएं जो सहयोग कर रही हैं, संस्थाएं के साथ में हमारा जो है सहयोग हमारी जनता कर दे तो हम और जल्दी डेवलप हो जाए और बहुत जल्दी हम आ, सफाई अभियान पे और सब काम चालू हो जाए।
और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए News World India.